प्रिय विद्यार्थियों, आज हम कक्षा 12 Hindi की पाठ्यपुस्तक अंतरा भाग दो के गद्य खंड के अध्याय तीन में वर्णित साहित्यकार ब्रजमोहन व्यास द्वारा रचित रचना, जिसका शीर्षक है कच्चा चिट्ठा, से संबंधित अभ्यास प्रश्न हल करने जा रहे हैं। वीडियो भाग एक में हमने साहित्यकार ब्रजमोहन व्यास का परिचय प्राप्त किया है और वीडियो भाग दो, तीन एवं चार में हमने साहित्यकार ब्रजमोहन व्यास द्वारा रचित कच्चा चिट्ठा का अध्ययन किया है। आइए आज हम कच्चा चिट्ठा से संबंधित अभ्यास प्रश्न हल करें। पहला प्रश्न है, पसोवा की प्रसिद्धि का क्या कारण था और लेखक वहां क्यों जाना चाहता था? पसोवा एक जैन तीर्थ स्थल है जहां पर प्रतिवर्ष हजारों की संख्या में जैन धर्मावलंबी इस मेले में शामिल होने के लिए आते हैं। प्रतिवर्ष वहां एक मेला आयोजित होता है और इस मेले में हजारों की संख्या में जैन धर्मावलंबी इस मेले में शामिल होने के लिए आते हैं। इस स्थान पर एक पहाड़ी है। ऐसा कहा जाता है कि बुद्ध देव इस पहाड़ी में स्थित गुफा में व्यायाम किया करते थे। ऐसा भी माना जाता है कि सम्राट अशोक ने यहाँ एक स्तूप का निर्माण कराया था। वर्तमान में पसोवा में व्यायामशाला और उस स्तूप का तो कोई चिन्ह दिखाई नहीं पड़ता, परंतु फिर भी यहाँ पर पुरातात्विक महत्व की बहुत सारी सामग्रियां उपलब्ध है। लेखक ने यहाँ से बहुत सारी मृण मूर्तियाँ, मिट्टी से बनी हुई मूर्तियाँ, सिक्के और मन के प्राप्त किए हैं जो पुरातात्विक महत्व के हैं। इसका उत्तर हम इस प्रकार से लिख सकते हैं, पसोवा एक बड़ा जैन तीर्थ स्थल है जहां प्राचीन काल से प्रतिवर्ष जैन जैनों का यानी जैन धर्म को मानने वाले लोगों का एक बड़ा मेला लगता है। पसोवा एक बड़ा जैन तीर्थ स्थल है जहां पर जैन धर्म को मानने वाले लोगों का मेला प्रतिवर्ष आयोजित किया जाता है, जिसमें हजारों यात्री आते हैं, जिसमें हजारों की संख्या में जैन धर्मावलंबी शामिल होते हैं। इसी स्थान पर एक छोटी सी पहाड़ी की गुफा में बुद्ध देव व्यायाम करते थे। ऐसा माना जाता है कि यहाँ पर स्थित पहाड़ी की गुफा में बुद्ध देव व्यायाम किया करते थे। यह भी किंवदंती थी कि सम्राट अशोक ने यहाँ एक स्तूप बनवाया था। ऐसा लोगों का मानना है, ऐसा लोगों का कहना है कि यहाँ पर सम्राट अशोक ने एक स्तूप का निर्माण भी कराया था। अब पसोवे में व्यायामशाला और स्तूप के चिन्ह तो शेष नहीं है। व्यायामशाला जहां बुद्ध देव व्यायाम किया करते थे उसके भी अब चिन्ह नहीं है और साथ ही साथ स्तूप के बारे में भी अब कोई जानकारी उपलब्ध नहीं है। यानी पसोवे में व्यायामशाला और स्तूप के चिन्ह अब शेष नहीं है, परंतु पहाड़ी अभी तक मौजूद है। लेखक इस पुरातात्विक महत्व वाले स्थल में कुछ पुरातात्विक सामग्री एकत्र करने के लिए जाना चाहता था। पसोवा की प्रसिद्धि का कारण क्या था और लेखक वहां क्यों जाना चाहता था? वहां पर लेखक पुरातत्व महत्व की महत्वपूर्ण सामग्री एकत्र करने जाना चाहता था। प्रश्न संख्या दो, मैं कहीं जाता हूं तो छूछे हाथ नहीं लौटता से क्या तात्पर्य है? लेखक कौशाम्बी लौटते हुए अपने साथ क्या-क्या लाया? लेखक ब्रजमोहन व्यास का कहना है कि वे पुरातात्विक महत्व की वस्तुओं की हमेशा ही खोज में लगे रहते हैं। प्रयाग संग्रहालय के लिए वे पुरातात्विक महत्व की वस्तुओं को तलाशते रहते हैं और जहां कहीं भी वे जाते हैं वहां से वे छूछे हाथ यानी खाली हाथ नहीं लौटते। कुछ न कुछ पुरातात्विक महत्व की वस्तुएं वे अवश्य अपने साथ में लाते हैं। जैसा कि पसोवा से लौटते समय उन्होंने चतुर्मुख शिव की प्रतिमा वहां से प्राप्त कर ली। वहां से बहुत सारे सिक्के, मृण मूर्तियां और मनके इत्यादि भी उन्होंने एकत्र कर लिए। इसका उत्तर इस प्रकार से लिखेंगे, लेखक ब्रजमोहन व्यास जी प्रयाग संग्रहालय के लिए विभिन्न प्रकार की पुरातात्विक महत्व की सामग्री को तलाशते रहते थे। लेखक ब्रजमोहन व्यास जी प्रयाग संग्रहालय के लिए विभिन्न प्रकार की पुरातात्विक महत्व की सामग्री को तलाशते रहते थे। अतः जहां कहीं भी वे जाते वहां से कुछ न कुछ ऐसी सामग्री अवश्य लाते जिसे संग्रहालय में रखा जा सके। ऐसी सामग्री जो पुरातात्विक महत्व की हो, जिसे संग्रहालय में प्रदर्शित किया जा सके, संग्रहालय में रखकर जिसे दिखाया जा सके, इस प्रकार की सामग्री को वे अपने साथ में अवश्य ही लाते थे। इस प्रकार वे खाली हाथ यानी छूछे हाथ कभी न लौटते, कुछ न कुछ सामग्री अवश्य ही लेकर लौटते। इस प्रकार वे प्रयाग संग्रहालय के लिए कुछ न कुछ सामग्री जो पुरातात्विक महत्व की होती थी अपने साथ अवश्य ही लेकर लौटते थे। कौशाम्बी लौटते समय वे अपने साथ पसोवा गांव से बढ़िया मृण मूर्तियां, सिक्के और मनके तो लाए ही लाए, साथ ही साथ बीस सेर वजन वाली चतुर्मुखी शिव की एक प्रतिमा भी साथ ले आए, जो गांव के बाहर एक पेड़ के नीचे रखी हुई थी। अगला प्रश्न है, चांद्रायण व्रत करती हुई बिल्ली के सामने एक चूहा स्वयं आ जाए तो बेचारी को अपना कर्तव्य पालन करना ही पड़ता है। लेखक ने यह वाक्य किस संदर्भ में कहा और क्यों? जिस प्रकार चांद्रायण व्रत करने वाला कोई भी व्यक्ति है वह चंद्रमा के दर्शन करने के पश्चात ही भोजन ग्रहण करता है। यहाँ पर प्रश्न पूछा जा रहा है कि यदि चांद्रायण व्रत करती हुई कोई बिल्ली, यानी वह बिल्ली जो बहुत भूखी हो और उसके समक्ष अचानक कोई चूहा स्वयं ही आ जाए तो बेचारी को अपना कर्तव्य पालन करना पड़ता है, उस चूहे का शिकार कर उसको खाना ही पड़ता है। इसी प्रकार की मानसिक दशा, मानसिक अवस्था लेखक के साथ भी हुई। जब वे पसोवा से वापस लौट रहे थे तो रास्ते में उन्हें चतुर्मुख शिव की एक प्रतिमा बाहर, गांव के बाहर पेड़ के नीचे दिखाई पड़ी। उन्हें चतुर्मुख शिव की वह प्रतिमा लेखक को ललचा रही थी। ठीक उसी प्रकार जिस प्रकार चांद्रायण व्रत करती हुई बिल्ली के सामने एक चूहा स्वयं आ जाए तो बेचारी को अपना कर्तव्य पालन करना ही पड़ता है, ठीक उसी प्रकार लेखक ने भी वह चतुर्मुख शिव की प्रतिमा को अपने साथ उठाकर इक्के पर रखवा लिया और उसे कौशाम्बी लेकर आ गए। पसोवा से जब लेखक कौशाम्बी के लिए इक्के से लौट रहा था तो रास्ते में एक छोटे से गांव के निकट एक पेड़ के नीचे चतुर्मुखी शिव की प्रतिमा रखी हुई दिखी। चतुर्मुखी शिव की प्रतिमा एक पेड़ के नीचे गांव के बाहर लेखक को दिखाई पड़ी। मानो वह जैसे उठाने के लिए उन्हें ललचा रही हो, मानो मूर्ति उन्हें स्वयं आमंत्रण दे रही हो, उन्हों उन्हें ललचा रही हो कि उसे उठाकर अपने साथ ले जाया जाए। अतः लेखक ने उसे उठाकर इक्के पर रख लिया। उस समय की अपनी मनोदशा को व्यक्त करने के लिए लेखक ने कहा है कि जैसे चांद्रायण व्रत करती हुई यानी भूखी बिल्ली के सामने यदि उसका प्रिय आहार चूहा आ जाए तो बेचारी उसे खाकर अपना कर्तव्य पालन करेगी ही। उसी प्रकार पुरातात्विक महत्व की वस्तुओं के लिए इधर उधर भटकने वाले, पुरातात्विक महत्व की वस्तुओं की खोजबीन करने वाले, उन्हें एकत्र करने वाले व्यास जी को सुनसान स्थान पर पेड़ के नीचे अगर चतुर्मुखी शिव की प्रतिमा दिख गई तो उसे उठाना लाजमी ही था, उसे उठाना उनके लिए अब जरूरी हो गया था, क्योंकि इसी उद्देश्य से वह इधर-उधर की यात्राएं किया करते थे। वे उसे उठाकर अपने साथ ले आए और इस प्रकार चतुर्मुखी शिव की प्रतिमा को लेखक ब्रजमोहन व्यास अपने साथ उठाकर प्रयाग संग्रहालय में ले आए। अगला प्रश्न है, अपना सोना खोटा तो परखवैया का कौन दोष से लेखक का क्या तात्पर्य है? जब अपना ही सोना खोटा हो तो उसका परीक्षण करने वाला यदि उस सोने की खोट के बारे में बताएगा तो उसमें परीक्षण करने वाले का कोई दोष नहीं माना जाता है। जब भी कौशाम्बी मंडल के आसपास किसी भी प्रकार की पुरातात्विक महत्व की कोई सामग्री यदि गायब हो जाए, अंतर्ध्यान हो जाए या उसका एक स्थान से उठाकर दूसरे स्थान पर उसको ले जाया जाए तो सामान्य तौर पर लोगों का संदेह लेखक ब्रजमोहन व्यास पर ही जाया करता था। संभवतया यह कार्य ब्रजमोहन व्यास द्वारा ही किया गया होगा और उन्होंने ही पुरातात्विक महत्व की उस वस्तु को वहां से उठवाया होगा। इसीलिए कहा गया है कि अपना सोना खोटा तो परखवैया का कौन दोष। इसका उत्तर हम इस प्रकार से लिखेंगे, इस कथन से लेखक का तात्पर्य है कि अपनी वस्तु खोट युक्त यानी दोष युक्त होने पर परखने वाले को, उसका परीक्षण करने वाले को दोष नहीं दिया जा सकता। कौशाम्बी मंडल से कोई मूर्ति गायब होने या स्थानांतरित होने पर गांव वालों का संदेह प्रयाग संग्रहालय के ब्रजमोहन व्यास जी पर ही जाता। गांव वाले इस बात का संदेह कर लेते कि संभवतया यह पुरातात्विक महत्व की सामग्री है, यह गायब हुई है तो यह प्रयाग संग्रहालय में ही मिलेगी, क्योंकि संभवतया इसे ब्रजमोहन व्यास ने प्रयाग संग्रहालय के लिए मंगवा लिया होगा। बात सच भी थी, क्योंकि वे ही पुरातात्विक महत्व की वस्तुओं की खोज में लगे रहते थे। इसी सिलसिले में उन्होंने इस लोकोक्ति का प्रयोग किया है कि जब अपना ही सोना खोटा हो तो परखवैया का कौन दोष, अर्थात जब अपने में ही कमी हो तो दूसरों के द्वारा उस ओर संकेत करने पर उन्हें भला कैसे दोषी ठहराया जा सकता है। अगला प्रश्न है, गांव वालों ने उपवास क्यों रखा, उसे कब तोड़ा, दोनों प्रसंगों को स्पष्ट कीजिए। लेखक ब्रजमोहन व्यास जब पसोवा से वापस लौट रहे थे, उन्होंने गांव के निकट एक पेड़ के नीचे चतुर्मुख शिव की मूर्ति देखी और इस चतुर्मुख शिव की मूर्ति को वे अपने साथ प्रयाग संग्रहालय में लेकर आ गए। जब गांव वालों को इस बात की जानकारी हुई कि उनके शिवजी अंतर्ध्यान हो चुके हैं, उस पेड़ के नीचे अब उपलब्ध नहीं है, तो गांव वालों ने उपवास शुरू कर दिया। उन्होंने एक घूंट भी पानी तक नहीं पिया। गांव वाले पांच सात लोगों के साथ में अपने मुखिया के साथ जाकर प्रयाग संग्रहालय में लेखक ब्रजमोहन व्यास से मिले और उनसे शिवजी की मूर्ति को वापस देने का निवेदन किया। मुखिया के निवेदन पर विनम्रता पूर्वक ब्रजमोहन व्यास ने वह मूर्ति गांव वालों को लौटा दी। उस मूर्ति के प्राप्त होने के पश्चात ही गांव वालों ने अपना उपवास तोड़ा। इस प्रकार से ब्रजमोहन व्यास ने उस मूर्ति को लौटाकर गांव वालों का उपवास तुड़वाया। ब्रजमोहन व्यास किसी गांव के बाहर एक पेड़ के नीचे रखी चतुर्मुखी शिव की मूर्ति को प्रयाग संग्रहालय के लिए उठा लाए थे, जिसकी गांव वाले पूजा अर्चना किया करते थे। गांव वाले चतुर्मुखी शिव की पूजा अर्चना किया करते थे और उन्हीं शिव की उस मूर्ति को, जो चतुर्मुखी शिव की मूर्ति थी, उसको लेखक ब्रजमोहन व्यास उठवा लाए थे। जब गांव वालों को इस बात का पता चला कि शिवजी अंतर्ध्यान हो गए हैं, अब वे उस स्थान पर नहीं है, तो उन्होंने ठान लिया कि जब तक शिवजी वापस नहीं आएंगे तब तक वे उपवास पर रहेंगे, अर्थात एक बूंद पानी तक न पिएंगे। गांव के मुखिया ने व्यास जी के कार्यालय में कुछ लोगों के साथ आकर इस संबंध में उन्हें सूचित किया और विनम्र अनुरोध किया कि आप हमें चतुर्मुखी शिवजी की उस मूर्ति को वापस ले जाने की आज्ञा दे दें। जब व्यास जी ने वह मूर्ति उन्हें वापस कर दी, तभी गांव वालों ने अपना उपवास तोड़ा। व्यास जी लिखते हैं कि यदि उन्हें ऐसा पता होता कि गांव वालों की इतनी ममता उस मूर्ति पर है तो वे उसे उठाकर लाते ही नहीं। अगला प्रश्न है, लेखक बुढ़िया से बोधिसत्व की आठ फुट लंबी सुंदर मूर्ति प्राप्त करने में कैसे सफल हुआ? लेखक जब पुरातात्विक महत्व की सामग्री खोजबीन करते हुए गांव के निकट खेतों की मेड़ पर टहल रहा था, तभी एक खेत की मेड़ पर आठ फुट लंबी बोधिसत्व की मूर्ति लेखक को दिखाई पड़ी, जिसका सिर गायब था। इस पुरातात्विक महत्व की मूर्ति को देखकर लेखक ने इसे अपने साथ ले जाने की सोची और कुछ लोगों को लेकर, कुछ सामग्री लेकर वह इस मूर्ति को उठवाने के लिए वहां पर पहुंच गए। जैसे ही वो मूर्ति को उठवाने का उपक्रम करने लगे, वहां पास के खेत में निराई कर रही एक बुढ़िया ने आपत्ति दर्ज कराई और उसने इस मूर्ति को उठवाने से मना कर दिया। उस बुढ़िया ने कहा कि इस मूर्ति को हमारे खेत में से निकलवाया गया है और खेत में से निकलवाने के लिए दो दिन तक हल रुका रहा। इस दो दिन तक हल रुकने की जो क्षतिपूर्ति है उसका नुकसान कौन भरेगा। जब लेखक यानी ब्रजमोहन व्यास जी ने उस बुढ़िया को दो रुपए का भुगतान किया, वह बुढ़िया दो रुपए लेकर उस प्रतिमा को ले जाने के लिए, उस प्रतिमा को भिजवाने के लिए राजी हुई और इस प्रकार से ब्रजमोहन व्यास जी ने दो रुपए का भुगतान करके उस मूर्ति को वहां से उठवा लिया।
लेखक बुढ़िया से बोधिसत्व की आठ फुट लंबी सुंदर मूर्ति इस प्रकार प्राप्त करने में सफल हो गए। पुरातात्विक महत्व की, पुरातात्विक सामग्री की खोज में निकले व्यास जी एक गांव के खेतों की मेड़ों पर भटक रहे थे, तभी उन्हें एक मेड़ पर बोधिसत्व की आठ फुट लंबी मूर्ति दिखाई पड़ी जिसका सिर गायब था। यानी वो जो बोधिसत्व की मूर्ति थी उस पर सिर नहीं था, उसका सिर गायब था। यह मूर्ति कुषाण शासक कनिष्क के राज्यकाल के द्वितीय वर्ष में बनाई गई थी। ऐसी पुरातात्विक महत्व की मूर्ति को देखकर ब्रजमोहन व्यास बहुत प्रसन्न हुए और जब उसे उठवाकर लाने लगे तो खेत में निराई करती बुढ़िया ने ऐतराज किया और कहा कि यह हमारे खेत से निकली है, हम नहीं देंगे। इसे निकालने में हमारा हल दो दिन तक रुका रहा, उस नुकसान को कौन भरेगा। व्यास जी ने उसे दो रुपए देकर संतुष्ट किया और तब बुढ़िया ने मूर्ति ले जाने की सहमति प्रदान की। वह मूर्ति अत्यंत मूल्यवान थी, उसके निर्माण का लेख पद स्थल पर अंकित था। एक फ्रांसीसी जानकार उस मूर्ति के दस हजार रुपए तक देने के लिए तैयार था, पर व्यास जी ने वह मूर्ति उसे न दी और वह आज तक प्रयाग संग्रहालय की शोभा बढ़ा रही है। अगला प्रश्न है, ईमान ऐसी कोई चीज मेरे पास हुई नहीं तो उसके डिगने का कोई सवाल ही नहीं उठता। यदि होता तो इतना बड़ा संग्रह बिना पैसा कौड़ी के हो ही नहीं सकता। के माध्यम से लेखक क्या कहना चाहते हैं? जब फ्रांसीसी व्यापारी ने लेखक ब्रजमोहन व्यास से कहा कि यदि मैं आपके संग्रहालय का मूल्य धन में, रुपयों में, नकदी में बताऊं तो हो सकता है कि आपका ईमान डिग जाएगा। इस बात का प्रत्युत्तर देते हुए ब्रजमोहन व्यास ने कहा कि उनके पास तो ईमान नाम की कोई वस्तु है ही नहीं, क्योंकि यदि ब्रजमोहन व्यास पूरी तरह ईमानदारी से ही कार्य करते तो प्रयाग संग्रहालय के लिए वे बहुत सारी वस्तुएं एकत्र नहीं कर पाते। इसलिए उन्होंने ईमान को कभी इस काम के आड़े नहीं आने दिया और थोड़ा बहुत ऊपर नीचे करके उन्होंने पुरातात्विक महत्व की वस्तुओं को प्रयाग संग्रहालय के लिए एकत्र कर ही लिया। ब्रजमोहन व्यास ने प्रयाग संग्रहालय का निर्माण करने और इसमें एक-एक वस्तु का संग्रह करने में बहुत श्रम किया है। यदि वे ईमान पर टिके रहते तो बिना पैसा कौड़ी खर्च किए इतना बड़ा संग्रहालय खड़ा नहीं कर सकते थे। व्यास जी के अनुसार संग्रहालय के निर्माण हेतु मैंने सब कुछ दाव पर लगा दिया। उन्होंने उस संग्रहालय के निर्माण के लिए अपना सब कुछ दाव पर लगा दिया, जिसमें ईमान भी शामिल है।
और जब ईमान मेरे पास है ही नहीं, लेखक का कहना है, ब्रजमोहन व्यास जी का कहना है कि जब ईमान उनके पास है ही नहीं तो भला रुपयों का लालच देकर कोई उनका ईमान कैसे डिगा सकता है। यह जवाब उन्होंने उस फ्रांसीसी व्यापारी को दिया था जिसने उनसे कहा था कि यदि रुपयों में आपके संग्रहालय की कीमत बताऊं तो आपका ईमान डिग जाएगा। फ्रांसीसी व्यापारी ने जो उस संग्रहालय को देखने के लिए आया था, जब वह बोधिसत्व की मूर्ति खरीदने की बात लेखक यानी ब्रजमोहन व्यास से करने लगा, जिसको ब्रजमोहन व्यास केवल मात्र दो रुपए देकर लाए थे, उस दो रुपए में खरीदी गई उस मूर्ति का वह फ्रांसीसी व्यापारी दस हजार रुपए तक देने के लिए तैयार था। तो इस प्रकार से वह बुद्ध की उस मूर्ति के लिए दस हजार रुपए दे रहा था जिसे व्यास जी ने मात्र दो रुपए में बुढ़िया से प्राप्त किया था। पर व्यास जी ने उसके प्रस्ताव को विनम्रता से ठुकरा दिया और आज भी वह मूर्ति प्रयाग संग्रहालय की शोभा बढ़ा रही है। दो रुपए में प्राप्त बोधिसत्व की मूर्ति पर दस हजार रुपए क्यों नौछावर किए जा रहे थे? दो रुपए में प्राप्त बोधिसत्व की मूर्ति, यानी बोधिसत्व की मूर्ति को लेखक ब्रजमोहन व्यास ने मात्र दो रुपए में बुढ़िया से प्राप्त किया था और उस मूर्ति पर दस हजार रुपए एक फ्रांसीसी व्यापारी देने के लिए तैयार था। बोधिसत्व की जो मूर्ति ब्रजमोहन व्यास ने बुढ़िया को दो रुपए देकर प्राप्त की थी और उसे प्रयाग संग्रहालय में रखवा दिया था, उसे फ्रांस का एक डीलर जो संग्रहालय देखने आया था दस हजार रुपए में खरीदना चाहता था, क्योंकि वह मूर्ति अत्यंत प्राचीन थी और इसका निर्माण मथुरा के कुषाण शासक कनिष्क के राज्यकाल के दूसरे वर्ष में हुआ था। इस प्रकार का लेख मूर्ति के पदस्थल पर उत्कीर्ण था। इस पुरातत्व के महत्व की बेशकीमती मूर्ति के लिए फ्रांसीसी डीलर इसी वजह से दस हजार रुपए दे रहा था। वह अत्यंत प्राचीन थी और बेशकीमती थी। इस प्रकार अत्यंत प्राचीन और बेशकीमती उस मूर्ति के, जिसे लेखक ब्रजमोहन व्यास ने मात्र दो रुपए देकर बुढ़िया से खरीदा था, उसके वह फ्रांसीसी डीलर दस हजार रुपए देने के लिए तैयार था। परंतु व्यास जी ने यह स्वीकार नहीं किया। उन्हें अपना संग्रहालय प्रिय था।
उसकी मूर्तियों को वह रुपए के लालच में नहीं बेच सकते थे। इसी कारण उन्होंने दस हजार रुपए की बड़ी रकम का लालच भी ठुकरा दिया। अगला प्रश्न है, भद्रमत शिलालेख की क्षतिपूर्ति कैसे हुई, स्पष्ट कीजिए। भद्रमत शिलालेख की क्षतिपूर्ति करने के लिए लेखक ने ऐसा विचार किया कि यदि भद्रमथ में जो शिलालेख है वहाँ पर उस प्रकार की अन्य पुरातात्विक महत्व की वस्तुएं भी प्राप्त हो सकती है। भद्रमत के शिलालेख को तो 25 रुपए में मजूमदार साहब के हाथों दे दिया गया, लेकिन भद्रमत शिलालेख की क्षतिपूर्ति करने के उद्देश्य से लेखक ने जब देखा कि वहां पर स्थित एक कुएं की ऊपर लगी हुई बंडेरों में एक बंडेर जिस पर ब्राह्मी लिपि में कुछ लेख अंकित था, उसे देखकर लेखक ने उसे प्रयाग संग्रहालय के लिए लेना, साथ में ले जाना उचित समझा और उसने वहां से उस बंडेर को निकलवा लिया। इस प्रकार से भद्रमत शिलालेख की क्षतिपूर्ति हो गई। हजियापुर गांव में भद्रमत का एक शिलालेख मिला था, किंतु उसे 25 रुपए देकर मजूमदार साहब ने भारत सरकार के पुरातत्व विभाग के लिए खरीद लिया। प्रयाग संग्रहालय में भद्रमत के शिलालेख पहले से ही उपलब्ध थे, अतः अधिक हानि नहीं हुई। व्यास जी ने सोचा कि हजियापुर में और भी पुरातात्विक महत्व की सामग्री मिल सकती है। जब भद्रमत का शिलालेख मिल सकता है तो इसका आशय यह है कि यहाँ इस गांव में पुरातत्व महत्व की और अन्य वस्तुएं, अन्य सामग्रियां भी प्राप्त हो सकती है। यह सोचकर उन्होंने गुलजार मियाँ के यहाँ डेरा डाल दिया। उनके घर के सामने एक बहुत सुंदर सा कुआं था और उस सुंदर से कुएं पर चार खंभों को परस्पर जोड़ने वाली बंडेरों में से एक बंडेर ब्राह्मी अक्षरों में उस पर एक लेख अंकित था। जो पानी निकालने का कुआं था, उस कुएं पर जहां से पानी निकालने की व्यवस्था होती थी, वहां पर जो बंडेर लगी हुई थी, उस बंडेर में यानी पत्थर की उस शिलाखंड में ब्राह्मी लिपि में एक लेख अंकित था। व्यास जी ने वह बंडेर संग्रहालय के लिए निकलवा ली और इस प्रकार भद्रमत के शिलालेख की क्षतिपूर्ति हो गई। अगला प्रश्न है, लेखक अपने संग्रहालय के निर्माण में किन किन के प्रति अपना आभार प्रकट करता है, किन किन लोगों के प्रति अपना आभार प्रकट करता है और किसे अपने संग्रहालय का अभिभावक बनाकर निश्चिंत हो जाता है।
लेखक ब्रजमोहन व्यास ने प्रयाग संग्रहालय के निर्माण में जिन चार महानुभावों की सहायता और सहानुभूति के प्रति कृतज्ञता ज्ञापित की है, उनके नाम इस प्रकार से है। राय बहादुर कामता प्रसाद कक्कड़, राय बहादुर कामता प्रसाद कक्कड़ जो तत्कालीन चेयरमैन थे। His highness Shri Mahendra Singh Judev जो नागौद नरेश थे और उनके सुयोग्य दीवान लाल भार्गवेंद्र सिंह और लेखक का स्वामी भक्त अर्दली जगदेव, इन चारों लोगों के प्रति विशेष रूप से ब्रजमोहन व्यास ने कृतज्ञता ज्ञापित की है। साथ ही साथ प्रयाग संग्रहालय के संरक्षण और उसके परिवर्धन का उत्तरदायित्व व्यास जी ने सुयोग्य व्यक्ति डॉक्टर सतीश चंद्र काला को सौंप दिया। उन्होंने डॉक्टर सतीश चंद्र काला को अब प्रयाग संग्रहालय के संरक्षण एवं परिवर्धन का उत्तरदायित्व सौंप दिया। ऐसा सुयोग्य अभिभावक संग्रहालय को देकर उन्होंने इस कार्य से संन्यास ले लिया। इस प्रकार डॉक्टर सतीश चंद्र काला जैसे सुयोग्य अभिभावक के हवाले प्रयाग संग्रहालय को कर दिया गया। ऐसा सुयोग्य अभिभावक संग्रहालय को देकर उन्होंने इस कार्य से संन्यास ले लिया, अर्थात वे निश्चिंत हो गए। प्रिय विद्यार्थियों, आज हमने अध्याय तीन साहित्यकार ब्रजमोहन व्यास द्वारा रचित रचना जिसका शीर्षक है कच्चा चिट्ठा से संबंधित अभ्यास प्रश्न हल किए हैं। अगले वीडियो में हम अध्याय चार साहित्यकार फणीश्वरनाथ रेणु द्वारा रचित कहानी संवदिया से संबंधित वीडियो लेकर शीघ्र ही आपके समक्ष उपस्थित होंगे। तब तक बहुत बहुत नमस्कार।